कोटा ग्रामीण के सिमलिया थाना इलाके में बने टोल प्लाजा पर काम करने वाले कर्मचारियों की गुंडागर्दी सामने आई है। फास्टैग से रुपए कटने के बाद भी कर्मचारियों ने युवक से नगद राशि मांग ली। ऐसे में युवक ने राशि देने से मना कर दिया तो कर्मचारियों ने युवक के साथ मारपीट शुरू कर दी। इस दौरान एक महिला को भी चोट आई है। पीड़ित अंकित जैन ने कर्मचारियों की शिकायत सिमलिया थाने में दर्ज करवाई है। अंकित जैन के मुताबिक वह परिवार के साथ कोटा से बारां जा रहे थे और इसी दौरान सिमलिया टोल प्लाजा पर टोल कर्मियों ने उनकी गाड़ी को रोका और टोल टैक्स मांगने लगे। अंकित ने कहा कि टोल टैक्स फास्टैग के जरिए कट चुका है, लेकिन कर्मचारी नहीं माने और अंकित की गाड़ी को आगे नहीं बढ़ने दिया। अंकित ने शिकायत पुस्तिका मांगी तो कर्मचारी भड़क गए और अंकित के साथ मारपीट शुरू कर दी। वहीं कार सवार अन्य लोग और महिला कर्मचारियों ने उनके साथ भी मारपीट शुरू कर दी। इस मामले में शिकायत मिलने के बाद पुलिस जांच में जुट गई है।